आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ अंगूर की एक बहुत ही डिलीशियस और अनोखी रेसिपी। ये रेसिपी आपने एक बार देख ली ना तो आपको इतनी पसंद आएगी कि आप हर बार इसको बना के ट्राई करोगे। तो hello friends, welcome to hemanshi's world. आज मैं अंगूर की एक बहुत ही टेस्टी रेसिपी आपके लिए लेके आई हूँ। अभी अंगूर का सीज़न चल रहा है तो इस तरीके के बड़े साइज़ के लंबे वाले जो अंगूर हैं ये मैं मार्केट से ले आई थी। यहाँ पर मैंने आधा किलो अंगूर लिए हैं और आज जो मैं angoor ki recipe बनाने वाली हूँ ना, ऐसी आपने शायद पहले कभी नहीं सुनी होगी, लेकिन इतनी टेस्टी है कि आपको बहुत पसंद आएगी। तो यहाँ पे मैंने बिल्कुल फ्रेश वाले अंगूर लिए हैं, इनको साफ़ करके अच्छे से धो लिया है। अब मैं क्या करूँगी, आधे अंगूर मैं अलग कर लूँगी। ये देखिए, आधे नहीं करूँगी, एक्चुअल में थोड़े से अंगूर मैं अलग रख लूँगी और इनको इस तरीके से ना गोल गोल काट लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हमको पतला पतला इसको गोल गोल काटना है। देखने में ये बड़ा सुंदर लगता है, लेकिन जब हम रेसिपी बनाएंगे ना तो ये बीच में ऐसे आएगा बाइट्स के में, तो बहुत अच्छा लगेगा। अंगूर की इसके अलावा और भी बहुत सारी रेसिपीज़ मैंने अपने चैनल पे डाली है और किशमिश कैसे बनानी है अंगूर से और बहुत ही आसान तरीके से वो भी बताया है, तो आप ज़रूर देखिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और फर्स्ट कमेंट में मैं और भी वीडियोस दे दूँगी, तो आप ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। ये देखिए, इस तरीके से अंगूर के गोल गोल जो है हमें पीसेस करने हैं। लंबे वाले अंगूर लीजिएगा, ये मीठे होते हैं तो बहुत अच्छी रेसिपी बनेगी। अब यहाँ पे मैंने एक कप के करीब, ये देखिए इतना कप के करीब पानी जो है फ्राइंग पैन में चढ़ा दिया है। ये गर्म हो रहा है तो इसके अंदर हम सारे के सारे अपने अंगूर जो हैं ये डाल देंगे और इसको जो है हमें बॉईल करना है। थोड़ा सा अनयूजुअल प्रोसेस है, लेकिन I know बहुत अच्छी रेसिपी बनेगी, तो आप भी ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए इस तरीके से ये बॉईल होने लगा है और इसको कवर नहीं करना है अभी। अभी इसके अंदर हम दो से तीन ऐसे इंग्रेडिएंट डालेंगे जो आपको बहुत अच्छे लगेंगे। तो अंगूर मीठे होते हैं तो इसके साथ मिर्ची है ना, बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन रहता है, चटपटा लगता है, तीखा और चटपटा लगता है। तो एक चम्मच भर के मैंने इसके अंदर मिर्ची डाली है और इसके साथ मैं एक डली के करीब गुड़ ले रही हूँ। गुड़ से जो है ना ये और एक्स्ट्रा मीठा हो जाएगा। तो ये देखिए इसको क-, जो है ना बारीक बारीक टुकड़ों में काट के डाला है। अगर आप गुड़ नहीं यूज़ करना चाहते तो आप इसकी जगह जो है ना चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हो, थोड़ा सा टेस्ट डिफरेंट आएगा बस। तो यहाँ पे देखिए गुड़ डालने के बाद इसको मिक्स कर लेंगे और अब ये बॉईल होने लगा है। तो हम क्या करेंगे कि इसको दो से तीन मिनट इस तरीके से ही बॉईल कर लेंगे, जब तक कि जो हमारे अंगूर हैं ना ये ट्रांसपेरेंट टाइप के नहीं हो जाते। मीडियम आंच पे मैं इनको बॉईल कर रही हूँ और ये देखिए दो से तीन मिनट हो गए हैं। ये थोड़ा सिरप भी जो है थिक हो गया है, तो अब गैस मैंने बंद कर दी है और अंगूर भी जो है ना हल्का हल्का सा इनका कलर जो है ना चेंज हो जाता है। तो ये ना जैसे ही आप गैस बंद करके निकालोगे ना तो ट्रांसपेरेंट से हो जाएंगे। गैस चालू रखोगे तब तक आपको ट्रांसपेरेंट नहीं लगेंगे, ये फूले फूले से हल्के, अ, कलर के लगेंगे। लेकिन देखिए जैसे गैस बंद करके मैंने इसको अलग बाउल में ट्रांसफ़र किया, ये हल्के से ट्रांसपेरेंट हो गए हैं।
तो बस इतना ही पकाना है हमें, दो या तीन मिनट मैक्सिमम लगते हैं इसमें। इसमें चलिए अब तड़का बनाते हैं हम। तो गैस पे मैंने फिर से फ्राइंग पैन चढ़ा दिया है और इसमें डाला है दो चम्मच के करीब तेल। तो इसके अंदर मैं थोड़ी सी सौंफ डाली है और साथ ही काली मिर्च डाली है। सौंफ का टेस्ट इसके अंदर बहुत अच्छा आएगा तो ज़रूर डालिएगा। और इसके बाद ये जो हमने गोल गोल काट के रखे थे ना अंगूर, ये डाल देंगे। तो ये रेसिपी बहुत अच्छी है, आपको बहुत पसंद आएगी और इतनी काम की है ना, अभी मैं आपको बताऊंगी कि आपको इसको किस किस तरीके से काम में ले सकते हो। हमारे घर में तो जब भी हम ये रेसिपी बनाते हैं ना तो झट से ख़त्म हो जाती है। वैसे इस रेसिपी को आप फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हो, पंद्रह से बीस दिन बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। अब यहाँ पे मैंने थोड़ी सी अदरक जो है वो डाली है, ये अदरक की पेस्ट है, मैंने एक चम्मच के करीब अदरक की पेस्ट डाली है, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है तो ज़रूर डालिएगा। इसके बाद कश्मीरी लाल मिर्च ली है मैंने, ये कलर में तो तीखी होती है लेकिन टेस्ट इसका जो है ज़्यादा तीखा नहीं होता है। ऑलरेडी हमने जो है ना एक चम्मच के करीब तीखी वाली लाल मिर्च डाल दी है तो ज़्यादा तीखी नहीं डालेंगे। अब ये जो मिर्च है ना ये सिर्फ कलर के लिए डाली है मैंने, ये ऑप्शनल है, आप स्किप भी कर सकते हो, लेकिन इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी आती है इसलिए मैंने डाली है। अब इसके अंदर मैं दो बड़े चम्मच के करीब चीनी भी डाल रही हूँ। ये अंगूर अभी हम सेक रहे हैं मीडियम आंच पे और इसके अंदर चीनी भी डाली है। वैसे ध्यान रखिएगा मैंने गुड़ भी इसमें डाला है तो ज़्यादा चीनी नहीं डालनी है, सिर्फ दो बड़े चम्मच के करीब डालनी है। अब जैसे ये हल्का सा पक जाए तो यहाँ पे देखिए ये अंगूर हमारे ठंडे हो गए हैं। तो अब इस वाले मिक्सचर को जो है ना हल्का सा जैसे ही ठंडा हो जाए तो मिक्सी में डाल के इसको पीस लेंगे, लेकिन बिल्कुल जो है स्मूथ पेस्ट नहीं करनी है, हल्का सा दरदरा रहना चाहिए। बस एक बार घुमाया है मैंने और जैसे ये मिक्स हो जाए, पिस जाए तो इसको इसमें मिक्सचर में डाल देंगे। अब देखिए इसको मिक्स करेंगे और ये हमारी बहुत ही टेस्टी जो है अंगूर की khatti meethi chutney बनने वाली है। आपने इमली की चटनी बहुत बार खाई होगी, लेकिन इस तरीके से अंगूर की चटनी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उसमें मैंने आधा चम्मच काला नमक और आधा चम्मच सफ़ेद नमक और साथ ही आधा चम्मच के करीब ही भुना पिसा ज़ीरा का पाउडर डाला है। तीनों पाउडर डालने के बाद इसको जो है हम थोड़ी सी देर धीमी आंच पे ढक के पकाएंगे, दो से तीन मिनट। ये देखिए दो से तीन मिनट धीमी आंच पे पकाने से ये जो है बिल्कुल अच्छे तरीके से गाढ़ी हो गई है और काफ़ी ट्रांसपेरेंट सी हो गई है। बहुत ही अच्छा सा कलर भी आ गया है और खुशबू तो मैं बता नहीं सकती इतनी अच्छी आ रही है। तो अब ये चटनी लगभग तैयार है, लेकिन इसमें जो है खटास की थोड़ी सी कमी है, तो इसके अंदर मैं डाल रही हूँ आधे नींबू का रस और ये हमारी चटनी बिल्कुल अच्छे तरीके से तैयार है। आप इसको अलग-अलग तरीके की चाट पे डाल के खा सकते हो, दही बड़े पे डाल के खा सकते हो। साथ ही इससे जो हमारे घर में सबसे ज़्यादा बनती है वो बनती है भेल पूरी, और रोटी सब्जी के साथ खा सकते हो, बहुत ही टेस्टी लगती है, बच्चों को स्पेशली बहुत पसंद आती है और बहुत ही ज़्यादा अच्छी भी होती है हेल्थ के लिए। इमली वाली चटनी अगर आपको पसंद है तो ये वाली चटनी आपको डेफिनेटली पसंद आएगी।
बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट है, बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस है और आप इसका कलर देखिए कितना प्यारा आया है। तो एक बार ये angoor ki chutney ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा। इसको आप फ्रिज में रख के स्टोर कर सकते हो, पंद्रह से बीस दिन बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती। ये देखिए इस तरीके से कांच की बोतल में मैं डाल के और रख दूंगी। तो कमेंट करके बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। साथ ही वीडियो को लाइक और अपने ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए मैं चलती हूँ, आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट टेस्टी रेसिपी में। तब तक के लिए बाय।